हेलो फ्रेंज मैं हूं भोली और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल कुक विद भोली में आज हम साउथ इंडियन की बहुत ही अच्छी रेसिपी बनाने वाले हैं और अब इसे हाँ से मसल मसल कर इसका सारा जो पल्प है उसे हमें निकाल लेना है अलग से और लीजे इसे मैंने चान लिया है अब यह जो इमली का वेस्ट बचा हुआ है इसे आप फेके नहीं इससे आप तांबे या पीतल के बरतन साफ कर सकते हैं इससे बरतन एकदम चमक जाते हैं थोड़ा सा नमक डालीजे इसमें और बरतन साफ कर लीजे बहुत अच्छे साफ होत है अब इसमें बिल्कूल पानी अगर नहीं है अब इससे चाकू या कैची की सहायता से एकदम बारी बारी काट लीजे आप अब जो मोटे डंठल होंगे ना उससे हटा दीजिए क्योंकि खाने के टाइम यह मूं में आते हैं तो अच्छे नहीं लगते हैं तो लीजे इस त समच मेथी दाना है तीनों को हमें हलका सा भून लेना है तो इसका कलर चेंज नहीं करना है हमें हलका सा इनका मॉइस्टर खतम हो जाए बस इतना ही भूनना है हमें तो लगभग दो मिनट के लिए भून लेंगे इससे हम तो गैस को बंद कर लेते हैं यह भून चुकी अच् और इसे 5 मिनट तक इसी तरह से जलाते हुए पकाना है ताकि जो इमली का पल्फ है वो अच्छे से गाढ़ा हो जाए तो ये देखिए गाढ़ी हो चुकी है इसे ज़्यादा गाढ़ा में और नहीं करना है इसे कढ़ाई अभी गरम है तो ये जैसे जैसे ठंडी होती जाएगी थोड़ी से और गाढ़ी हो जाएगी तो गैस को बन कर लेते हैं और लगबख 5 मिनट के लिए मैंने इसे पका लिया है और ये देखिए मसाला भी मैंने इस तरह से दरदरा कूट करके तयार कर लिया है तो इमली का जो पल्फ है हलका सगराम है अभी इसी में हम धन्या की पत्ति डाल देंगे जितना भी हमने काट करके रखा है और इसी के साथ ही दो टेबल स्पून यहाँ पर काश्मेरी लाल मेज का पाउडर है आदा छोटा चम्माच हल्दी का पाउडर है और एक चम्माच नमाख है सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे गैस को मैंने बंद रखाया भी आन नहीं किया है बस इसे मिक्स करके इस तरह से छोड़ देंगे हम यहाँ पर हमने एक कप जितना तेल डाला है तेल इसमें ज्यादा लगता है क्योंकि यह रिजर्वेटिव को काम करेगा इसे हम लंबे समय तक रख सकते हैं अगर आप तेल कम कर देंगे तो यह बहुत समय तक आप नहीं रख पाएंगे और यह जल्दी से खराब भी हो जाएगी तो टेबल स्पून चन डाल है एक टेबल स्पून उड़त की डाल है इन्हीं मैंने अच्छे से पोच लिया है साफ कपड़े से और यह धूली हुई न यहां पर लगभग दो गांट लाशून है आप चाहे तो यहां पर काट के भी डाल सकती है लेकिन जब पूरा लाशून अता है ना आने की टाइम में तो इसका उतेशा बहुत ही अच्छा आता हूँ फलेम को हमलो ही रखना है और मसालों को सच से भूंडना साभाएं यहां पर आप अपनी टेस्ट ही साथ से डाल सकते हैं, क्योंकि इमली बहुत खटी है, बहुत चरपटा सा यह बनेगा, इसलिए मैंने यहां पर इतना डाला है, और यह बहुत तिखी ही लाल मीच, और इसी के साथ हम डालेंगे यहां पर यह सुखी हुई मिठानिम की पत्तिय आपके पास ताजी है तो आप वह इतनी मांग कीजिए, इसमें से बहुत ही अच्छी सी खुर्पू आ रही है, और देखें लसुन का कलर भी हलका सा चेंज हो किया है, इसी स्टेज में हम प्री और धन्या की पत्ति का पेस्ट बना करके रखें न, वह इसमें डाल रहेंगे देखें, इसमें अभी तेल बहुत जादा लग रहा होगा आपको, लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया है, तेल इसमें बहुत जादा यूज होता है, क्योंकि आम इसे लंबे समय तक रखना चाहते हैं, इसे भी और अगर आप थोड़ा सा बना करके फरले टेस्ट करना चाहते हैं, तो थोड़ा कम तेल में भी आप इसे बना करके थोड़ा सा यूज कर सकते हैं, लेकिन याकीन मानिया, इतना सारा जो आपको लग रहा है न, ये बहुत कम पढ़ जाएगा, जब आप खाने बेठेंगे और चावल के साथ बना रही हूं है, आज तो इसे आप चाहे तो रोटी या पराठी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, और ये बहुत ही टेस्टी लगती खाने में, और साउथ इंडिया में ये बनाया जाता है, वहां की ये पारंपरिक है, और इसका नाम तो मुझे नहीं प मुझना है, और इसी के साथ ही हमने जो ये मसाला बना करके रखा था ना, ये वाला, इसे भी इसी में डाल देंगे, और बहुत ही अच्छी कुछ भू आ रही है, इसमें से अभी, और साउथ इंडिया में इस तरह से इंडिकी बहुत सारी रेसिपी बनाई जाती है, तो अच्छे से भून चुकी है, और बहुत ही प्यारा सा कलर आया इसमें, तो अब यहाँ पर हम डालेंगे नमक, तो आप पहले टेस्ट कर लिजे, उसके बाद आप नमक डालें यहाँ पर, क्योंकि हमने पहले भी नमक डाला था, तो यहाँ पर एक टेबल स्पून नमक की और ज़रत पड़ेगी मुझे, तो यहाँ पर एक चम्मच हम सक्कर डालेंगे, अगर आपके पास गूड है, तो आप छोटी सी गूड की डली भी डाल सकते हैं, यहाँ पर दो टेबल स्पून मैंने यहाँ पर शक्कर डाला है, यह बन करके तयार है, चटनी, आप इसे चार से नितक के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं, तो लीजिए हमारी जटनी यह अचार जो भी आप बोल सकते हैं, यह बन करके तयार है, आप इसे रोटी या चावल के साथ में सर्व कर सकते हैं, और यह चावल के साथ खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है, तो उमीद करती कि आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्रीस वीडियो को लाइक कीजे और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना खूले मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जैसे क्रिशना